सुमित्रा और उसका बेटा बाबू हर रोज की तरह काम पे निकले। वहां जाकर वे दोनों अपने काम में लग गए थे। सुमित्रा की मालकिन श्रीदेवी बहुत गुस्से वाली थी। उसको पैसों का बहुत घमंड था। सुमित्रा को बहुत भला बुरा कहा करती थी, उसे नीचा दिखाकर बात किया करती। बेचारी सुमित्रा, उसके पास और कोई चारा नहीं था, इसलिए वहां पर काम किया करती और उसकी मालकिन जो भी दिया करती उसी में अपना गुजारा किया करती। ऐसे ही कुछ दिन बीते। एक दिन सुमित्रा अपना काम कर रही थी और उसका बेटा बगीचे में पानी दे रहा था। तभी उनकी मालकिन वहां आई। अरे ओ शंकर, कहाँ है तू? स्कूल का टाइम हो रहा है, चल जल्दी आ। यूं अपने बेटे को आवाज लगाने लगी। माँ, मैं यहाँ हूँ, मुझे पकड़ना तो। ऐसा कहकर वो यहाँ वहाँ छुपकर छुपन छुपाई खेल रहा था। माँ गुस्से में आकर उसका हाथ पकड़कर उसे खींचकर घर ले गई नहलाने के लिए। तभी बाबू ने भी अपना काम निपटाकर बाथरूम में हाथ धोने के लिए चल पड़ा। वहां मालकिन अपने बेटे को बाथ टब में नहला रही थी। तभी बाबू वहां पहुंचा। ये सब देख उसे बहुत अचरज हुआ। वो वहां से दौड़कर अपनी माँ के पास पहुंचा और कहा, माँ, माँ, मेरे साथ एक बार चलो ना माँ। ऐसा कहकर अपनी माँ को वहां ले गया जहां मालकिन अपने बेटे को नहला रही थी। माँ, ये कुछ अजीब है ना, मैंने ऐसा कभी नहीं देखा। माँ, आपने मुझे कभी भी ऐसा क्यों नहीं नहलाया? यूं माँ से जिद करने लगा। तभी अपने बेटे को नहलाकर मालकिन वहां आई। तुम दोनों यहाँ खुसुर पुसुर क्या कर रहे हो? जाओ काम पे लगो। तब बाबू ने कहा, मालकिन, वैसा नहाने वाला डब्बा चाहिए हो तो मुझे क्या करना होगा? उसने ऐसे पूछा। सुन, ऐसे में नहाने के लिए तुम्हें और एक जन्म लेना पड़ेगा। उसके लिए पैसे चाहिए होंगे, वो तुम्हारे पास है नहीं ना। और वैसे भी उसे डब्बा नहीं कहते, बाथ टब कहते हैं। मैंने बड़े खास कर बनवाया है उसे। अब बहुत हो चुका ये सब, काम पे लगो। यूं बड़े घमंड से कहती है। वे दोनों अपने काम में लग जाते हैं। काम खत्म कर शाम में अपने घर लौटते हैं। बाबू उसी विषय में सोच रहा होता है। तब माँ ने उससे कहा, बाबू चलो मैं नहला देती हूँ तुम्हें। इस पर बाबू ने कहा, माँ, भला क्यों सभी लोग अपने बारे में ऐसा कहते हैं? क्या हम सच में ऐसी कोई चीज़ नहीं खरीद सकते? देखो बेटा, ये साल गुजर जाने के बाद मैं अगले साल से तुम्हें स्कूल भेजा करूंगी। तुम खूब पढ़ाई कर अच्छी सी नौकरी करोगे ना, तो हमारे पास भी ऐसी सुख सुविधाएं होंगी, तब हम भी खुश रहेंगे। माँ के ऐसा कहने पर बाबू मान गया।
पर उसके मन में ये बात चल ही रही थी। इस तरह उसी विषय में सोचते हुए बाबू ने अपने माँ से फिर से कहा, माँ, अब मेरा मन वैसे डब्बे में बैठकर नहाने का हो रहा है, तो क्या ये मैं नौकरी करने पर भी कर पाऊंगा? बाबू के ऐसे सवाल पर माँ ने सोच कर कहा, हर मनुष्य में इच्छाएं होना स्वाभाविक है, पर हर मनुष्य की हर इच्छा पूरी नहीं हो सकती और ऐसे में ही संतृप्त रहना मनुष्य के लिए जरूरी भी है। ये हर इंसान के लिए आवश्यक है, तभी तो वो आगे बढ़ पाता है। पर अगर मनुष्य दूसरों से अपनी तुलना करने लगे तो उसका पतन निश्चित है। ऐसा कहकर माँ अंदर से एक बड़ा सा टब ले आई। उसे देख बाबू बहुत आश्चर्यचकित हुआ। माँ ने बाबू को टब में बैठने के लिए कहा। बाबू ने हाँ कहा और टब में बैठ गया। फिर माँ उस टब में उसे नहलाने लगी। ये देख बाबू बहुत खुश हुआ। फिर माँ ने कहा, तो बेटा अब तुम्हें समझ में आया ना, अपनी जब इच्छाएं बड़ी हो तो जैसा हम कर पाए और जितने में हम कर पाए उतने में ही कर हमें तृप्त होना चाहिए। जब इस तरह अपनी इच्छाएं पूरी होती है तो उसकी खुशी ही अलग होती है। ऐसे अलग तरीके से माँ ने फिर से समझाया तो बाबू को समझ में आया। ये मुझे बहुत अच्छा लगा माँ, जैसे मालकिन के घर में है उससे भी ज्यादा अच्छा लगा। अब से हर रोज मैं इसी में नहाया करूँगा माँ। बाबू के ऐसा कहने पर माँ ने भी हामी भरी। उस दिन से बाबू अपने मालकिन के घर पर जो भी चीजें देखता उसकी इच्छा हो जाती तो अपने घर पे रही चीजों से ही अपनी इच्छाएं पूरी कर खुश रहा करता। ये सब देखकर माँ बहुत खुश हुई और मन ही मन उसने सोचा, जरूर एक दिन ये बड़ा आदमी बनेगा। यूं माँ सोचने लगी। ऐसे ही दिन बीते। फिर उस दिन से बाबू हर रोज स्कूल जाकर खूब पढ़ाई करने लगा। बड़ा होकर उसने अच्छी नौकरी की और अपना खुद का बड़ा बंगला बनाया, जिसमें हर तरह की सुख सुविधाओं के साथ अपनी माँ के साथ खुशी से रहने लगा। आखिरकार माँ की मेहनत रंग लाई थी। बेटा पढ़ लिख कर बहुत बड़ा आदमी बन चुका था। तो दूसरी ओर धनी मालकिन का बेटा शंकर दिशाहीन इधर उधर घूमा करता और पैसे व्यर्थ खर्च किया करता। उसके जीवन का कोई लक्ष्य नहीं था। तब उसकी माँ ने ऐसा सोचा, काश के मैंने इसे लाड़ प्यार से नहीं पाला होता, पर हम जैसा बीज बोते हैं वैसा ही तो फल मिलता है। बेबी गांव में अचार बेचा करती थी। इतनी छोटी सी लड़की अचार कैसे बनाती है, ये गांव के सभी लोग अचरज से सोचा करते थे। माँ बिस्तर पर लेटे लेटे ही उसे हर काम समझाया करती थी। बेबी वो जैसा कहती वैसे ही ठीक से काम किया करती। इसी वजह से वो अचार बना पा रही थी। बेबी घर में मुसल से कूट कर अचार बनाया करती थी और उन्हें बेचकर जो पैसे बनते थे उसी से वो माँ के लिए फल और दवाइयाँ लाया करती थी। ऐसे ही कुछ दिन बीते।
बेबी हर रोज की तरह अचार बेचने निकली थी। तभी अचानक घर के बाहर पक्षियों की चीखने की आवाज़ के साथ तेज हवाएं चल रही थी और सब तहस नहस हो रहा था। बेबी घबरा गई कि क्या हो रहा था। वो देखने के लिए बाहर निकली। उसने देखा कि उसके घर के आंगन में गणेश जी की प्रतिमा थी। उसे देख वो हैरान हो गई। ऐसे अनजाने से ये यहाँ पर मूर्त कैसे आई? इसे यहाँ पर किसने रखा होगा? हाँ, लगता है दो दिनों के बाद तो गणेश चतुर्थी आ रही है, किसी ने लाकर यहाँ पर गलती से रखा होगा। ऐसा सोचकर उसने उस मूर्त को उठाया और घर के सामने रखकर वो अंदर चली गई। इतने में उसकी माँ ने बेबी से कहा, बेबी, तुमने आज गणेश जी की पूजा की या नहीं? उस पर कीर्ति ने कहा, माँ, मैंने पिछले चार दिनों से गणेश जी की कोई पूजा नहीं की। वैसे भी वे हमारे लिए क्या करते हैं? तुम्हें इस तरह बीमार कर दिया और पापा को मुझसे दूर कर दिया, भला मैं उनकी पूजा क्यों करूं? इसीलिए मुझे अब ज्ञानोदय हो गया है, मैं उनकी कोई पूजा नहीं करने वाली। ऐसे बेबी ने कठोरता से कहा। उसकी बातें सुनकर दुखी हुई माँ ने कहा, बेटा, ये गलत है, ऐसे नहीं कहते। भगवान जो भी करते हैं अपने भले के लिए ही करते हैं। अगर उनकी कृपा नहीं रही तो हम जीवित भी नहीं रह सकते, ऐसे मत कहना। इस तरह माँ ने समझाया, पर बेबी उनकी एक न सुनी और अपने काम में लग गई। इतने में वहाँ एक औरत आई और उसने बेबी से कहा, बेबी, कल हमारे घर पर कुछ मेहमान आ रहे हैं। हमने उनके लिए भोजन की व्यवस्था करने की सोची है। मुसल से कूटकर तुम अच्छे से अचार बनाती हो ना, एक आधा किलो मेरे लिए बना देना। चाहो तो पैसे मैं अभी दे देती हूँ। ये सुन बेबी ने कहा, ठीक है मासी जी, बना देती हूँ। उस औरत ने बेबी को रुपए दिए और वहाँ से वो चली गई। बेबी ने टमाटर साफ कर उस काम में लग गई थी। अचानक उसको कुछ कमजोरी सी महसूस होने लगी। उसे समझ नहीं रहा था कि उसके साथ हुआ क्या है। थोड़ी कमजोरी महसूस कर रही बेबी ने, मैं थोड़ी देर आराम कर फिर से काम पर लग जाती हूँ, ऐसा सोचकर बेबी कुछ देर के लिए सोने जाती है। पर उसे अचानक तेज बुखार चढ़ जाने के कारण वो बहुत देर तक सोई रहती है। अगली सुबह पड़ोसन वो अचार लेने वहां आती है। तब अचानक उनके आंगन में रखे गणेश जी की मूर्त बदलकर बेबी के रूप में आती है। मासी जी, मैं तो बाहर ही हूँ। मैं कुछ देर पहले आपके घर गई थी, वहाँ पर कोई नहीं था, इसलिए मैं वापस आ गई। बेबी की बात सुन उसने कहा, ओ अच्छा, कोई बात नहीं, वो अचार दे देना, मैंने पैसे तुम्हें कल ही दे दिए थे। उस पर बेबी के रूप में आए गणेश जी ने कहा, हाँ मासी जी, आपने दिए थे।
उस औरत ने अचार लिया और वहां से चली गई। गणेश जी अपने असली रूप में आकर घर के अंदर चले जाते हैं। बेबी के बीमार माँ को छूते हैं। वो बिल्कुल ठीक हो जाती है। उसी तरह गणेश जी बेबी के पास भी गए। उसे छूकर उसका बुखार भी पूरी तरह से कम कर दिया। फिर गणेश जी वहां पर रखे सिलबट्टे को मुसल से कूटने लगे। उस सिलबट्टे से सोने की मोहरें बाहर निकल रही थी। आवाज सुनकर बेबी की आंख खुल गई और वो देखने के लिए आई। उसके आंखों के सामने गणेश जी थे। उन्हें वहां देखकर बेबी आश्चर्यचकित हो गई। बेबी, तुम मेरे पास नहीं आ रही थी ना, इसीलिए मैं ही तुम्हारे पास आ गया हूँ। तुम अगर रोज पूजा करोगी तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। आज से ही तुम्हारे सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। मुझसे रूठी मत रहना। ऐसा कहकर गणेश जी वहां से गायब हो गए। उसे ये सब सपने जैसा लग रहा था। तभी वहां पर उसकी माँ भी आ गई। उसे देख वो आश्चर्यचकित हो गई। बेबी ने अपनी माँ को सारी बात बताई। गणेश भगवान, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने आपकी पूजा करनी छोड़ दी थी। क्या सच में आप मेरे लिए आए थे यहाँ पर गणेश महाराज? यूं वो भक्ति में लीन हो गए। उस सिलबट्टे से हर रोज सोने की मोहरें बाहर निकलने लगी। उस दिन से माँ बेटी दोनों भी गणेश जी की नित्य आराधना करते हुए खुशी से रहने लगे थे।